आलू के आपने बहुत सारी डिशेस खाई होगी, लेकिन ये एक आलू की ऐसी डिश है जो सिर्फ 3 से 4 मिनट में बनकर तैयार हो जाती है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी लगती है। तो आइए इसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए 50 ग्राम कच्चे चावल और 3 मीडियम साइज़ के आलू। इस रेसिपी में आप आलू किसी भी साइज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिस भी साइज़ का आपके पास आलू हो। तो मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ के 3 आलू का इस्तेमाल कर रही हूँ इस रेसिपी को बनाने के लिए। इसे धोकर छील लेते हैं और इसे किस तरीके का हमें काटना है ये मैं अभी आपको काट कर दिखाती हूँ। तो देखिए, तीनों आलू को अच्छे से धो लिया है मैंने, छील कर एक बाउल ले लिया है। अब हमें एक आलू को पहले 2 भागों में काटना है, फिर, फिर उस आलू को हम 4 भागों में काटेंगे और फिर हम उसे 8 भागों में काटेंगे। तो आप वीडियो में देख सकते हैं कि हमें किस तरीके से इस क्रिस्पी फ्रेंच फ्राइज़ को बनाने के लिए आलू को काटना है। इसी तरीके से हमें सभी आलूओं को काट लेना है। अगर आप इस तरीके से आलू को काटेंगे तो ये बहुत ही जल्दी फ्राइज़ हो जाएंगे और देखने में भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो सभी आलूओं को एक बार काटने के बाद हम इसे वापस से धो लेंगे ताकि जो आलू का स्टार्च है वो निकल जाए और जो हमारी रेसिपी है बहुत ही ज़्यादा अंदर से सॉफ्ट और ऊपर से क्रिस्पी बने। तो सभी आलूओं में पानी डालकर हमें एक बार अच्छे से धो लेना है और उसके बाद हम इसे एक सूखे कपड़े पर रख कर इसका पानी सुखा लेंगे। cook with apni rasoi के माध्यम से अगर आप ये रेसिपी फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाएं, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी रेसिपी हर रोज़ लेकर आती हूँ जो कम समय में तो बनती है, साथ ही साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी होती है। अगर आप यही रेसिपी फेसबुक और इंस्टाग्राम के माध्यम से देख रहे हैं तो वहाँ भी मुझे फॉलो ज़रूर करें। 2 गिलास पानी आलू में डालकर मैंने धो लिया और एक कपड़ा बिछाकर इस आलूओं को मैं इस पर सुखा लूँगी। अच्छे से पहले हमें पोंछना है, फिर 2 से 3 मिनट के लिए हमें इसी कपड़े में आलू को लपेट कर रख देना है। ये आलू का स्नैक्स आप बच्चों के टिफ़िन में रख सकते हैं या फिर शाम के नाश्ते में खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है ये। तो देखिए, आलूओं को इस तरीके से हमें पोंछ लेना है पहले और उसके बाद इसे लपेट कर 2 से 3 मिनट के लिए ही हमें साइड में रख देना है। और तब तक हम इसमें जो बाकी की चीज़ें यूज़ करेंगे उसकी तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो 50 ग्राम मैंने चावल लिया था उसे एक मिक्सी के जार में डालकर जितना बारीक पीस सकते हैं आप इसे पीस लें। अगर आपके पास चावल का आटा है तो आप उसे भी यूज कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास चावल का आटा अभी नहीं था इसलिए मैं चावल को पीस कर इसका पाउडर बना रही हूँ। तो देखिए बहुत ही आसानी से ये जो चावल है वो पिस जाएगा और उसके बाद हम इसे एक कटोरी में निकाल लेंगे। तो देखिए चावलों को मैंने पीस लिया है और इसे एक कटोरे में पाउडर बनाकर रख लिया है। अब हमें यहाँ पर जो दूसरी चीज़ यूज़ करनी है वो है 50 ग्राम मैदा। तो एक बाउल में सभी आलूओं को हमें डाल देना है और उसके बाद हम इसमें कुछ मसाले और ये मैदा और चावल के आटे की कोटिंग करेंगे। तो देखिए जो हमारे आलू है वो बिल्कुल अच्छे से सूख गया है और सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे मैदा और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच मैगी मसाला, नमक स्वादानुसार, थोड़ा सा मिर्ची पाउडर ऐड करेंगे इसमें और इन्हीं तीन मसालों के साथ ये जो हमारी रेसिपी है वो बनकर तैयार हो जाएगी। तो नमक मिर्च आप यहाँ पर अपने हिसाब से रख सकते हैं और मैगी मसाला जिससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इस रेसिपी में, तो इसे डालना बिल्कुल भी ना भूलें। नमक मिर्च और मैगी मसाला ऐड करने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी के छींटे डालकर अच्छे से इसकी कोटिंग कर लेंगे आलूओं में। और उसके बाद जो हमने चावल का आटा लिया था उसमें क्रिस्पी करने के लिए हम एक बार और कोटिंग करेंगे इसकी। और उसके बाद हम तीन से चार मिनट इसे पहले तेज़ आंच पर, फिर लो टू मीडियम फ्लेम पे एक मिनट तक इसे फ्राई करेंगे और जो हमारे क्रिस्पी आलू का नाश्ता है वो बनकर तैयार हो जाएगा। बहुत ही आसान रेसिपी है ये, आप कभी भी बनाकर इसे खा सकते हैं, लेकिन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी खाने में लगती है ये। तो एक बार इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें। देखिए मैदे की जो कोटिंग है वो बहुत ही अच्छे से आलूओं में हो गई है। तो अब हम इसे चावल के आटे में कोट करेंगे बहुत ही अच्छे से। तो एक प्लेट में हमें चावल का आटा फैला देना है और उसमें एक-एक आलूओं के पीस को अच्छे से कोट करना है ताकि अच्छे से जो ये चावल का आटा है वो आलूओं में चिपक जाए और इससे हमारे आलू बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगा। तो इसी तरीके से आप सारे आलूओं को चावल के आटे की कोटिंग करके साइड में रख लें। और तेल मैंने पहले से ही गर्म होने के लिए गैस पर रख दिया है। जब सारे आलूओं को आप अच्छे से कोट कर लेंगे इस चावल के आटे में, तब इसे फ्राई कर लें और बहुत ही ज़्यादा कम समय में बहुत ही ज़्यादा आलू का ये स्नैक्स बनकर तैयार हो जाएगा। तो आइए अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। मेरे द्वारा बनाई गई रेसिपी आपको कैसी लगती है, अपनी प्रतिक्रिया कमेंट के माध्यम से मुझे ज़रूर बताएं। मैं हर रोज़ आपके लिए एक ऐसी रेसिपी लेकर आती हूँ जो बहुत ही ज़्यादा कम समय में बने लेकिन स्वादिष्ट बहुत ही ज़्यादा हो।
तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें, बेल आइकन भी प्रेस करें और वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। गरम तेल में हमें सभी आलूओं को अच्छे से फ्राई कर लेना है। दो से तीन मिनट तक पहले हम इसे तेज़ आंच पर फ्राई करेंगे, फिर एक मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे और हमारे क्रिस्पी आलू का नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा बहुत ही कम समय में। तो देखिए, एक बार मैंने तेज़ आंच पर इसे फ्राई कर लिया है। अब इसे एक मिनट के लिए लो टू फ्लेम पर हम फ्राई करेंगे और जैसे ही ये आलू गोल्डन हो जाए तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। बच्चे बड़े सभी को ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है, तो आप इस रेसिपी को मेरे कहने से एक बार ज़रूर ट्राई करें। आपके घर में बार-बार इस नाश्ते की डिमांड होगी। तो देखिए, तैयार है हमारे ये क्रिस्पी आलू का नाश्ता बनकर। इसे आप अपने फेवरेट चटनी या फिर सॉस के साथ इंजॉय करें। इस बारिश के मौसम में एक बार ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत ही ज़्यादा ये रेसिपी पसंद आएगी। ऊपर से क्रिस्पी लेकिन अंदर से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट ये आलू का नाश्ता खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आप इस बारिश के मौसम में ये रेसिपी ट्राई करेंगे या नहीं, कमेंट के माध्यम से मुझे ज़रूर बताएं। यहाँ पर मैं टमाटर केचप के साथ ये जो नाश्ता है वो सर्व कर रही हूँ। आपके पास हरी चटनी हो तो वो भी आप इसके साथ खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। चटनी की रेसिपी मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पर डाल रखी है, आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। तो तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।